हेलो दोस्तों, नमस्कार। Omy Tech चैनल के माध्यम से जितने भी eps-95 pensioners हैं, आप सबका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं एक पोस्ट पढ़ रहा था, पोस्ट मुझे बहुत अच्छा लगा। मैं चाहता हूं कि इस पोस्ट को मैं आप लोगों के साथ में शेयर करूं। दोस्तों, देश में एक ही जगह है जहां खाना सबसे सस्ता मिलता है। कौन सी जगह है ये मैं आपको बताऊंगा। उससे पहले मैं खाने की लिस्ट और साथ साथ में आपको उसका प्राइस भी दिखाता हूँ। जो चाय एक रुपये में मिलती है, सूप पाँच रुपये पचास पैसे में मिलता है, डोसा चार रुपये में मिलता है, दाल वहाँ एक रुपये पचास पैसे में मिल जाता है। भोजन अगर करना है तो मात्र दो रुपये लेके जाइए, भोजन करिए। चपाती खानी है तो एक रुपये, चिकन खाना है तो मात्र साढ़े चौबीस रुपये, अगर बिरयानी खानी है आपको तो आठ रुपये, और अगर मछली खानी है आपको तो तेरह रुपये। यार आप बोलेंगे कि इतना सस्ता भोजन कहाँ मिलता है? वो जगह मिल जाए जहाँ पे इतना सस्ता भोजन, तो आप महज कितने में अपना पूरे महीने का खर्चा निकालेंगे। अगर आप इतना जोड़ेंगे तो एक ज़्यादा से ज़्यादा पचास रुपये यानी सौ रुपये, यानी तीन हज़ार रुपये में आपको ना तो खाना बनाने के लिए इतना भटकना पड़ेगा, ना तो कहीं जाना पड़ेगा। बैठे बैठाए खाली तीन हज़ार रुपये आपके जेब में होना चाहिए। तीन टाइम का खाना आप बहुत ही आसानी के साथ में खा सकते हैं। अब आप चौंके नहीं, मैं आपको जगह का नाम बताता हूँ कहाँ पे खाना इतना सस्ता मिलता है। तो देखें जगह का नाम। ये सब भारत की संसद की कैंटीन में वहाँ के गरीब सांसदों को उपलब्ध है और इन गरीबों की सैलरी सिर्फ डेढ़ लाख रुपए प्रति माह है, वो भी इनकम टैक्स फ्री। इतना इंतजार नहीं किया तो मिलेगी pension. एक निवेदन, क्या निवेदन है, इस बात पर ध्यान दें। यह जानकारी ईमानदारी और मेहनत से जुटाई गई है, देश के हर नागरिक तक पहुंचाना चाहिए चाहिए। कृपया इसे हर जगह भेजें। आपके मोबाइल नंबर पर जितने भी नंबर हैं सभी को यह जानकारी देना चाहिए। यह एक प्रकार का संदेश व्हाट्सएप पे आया था। व्हाट्सएप के माध्यम से मेरे मोबाइल फ़ोन में पहुंचा और मोबाइल फ़ोन में पहुंचने के बाद मुझे लगा कि यह जानकारी को मैं यूट्यूब पे डालता हूं। अब न तो मैं आज तक कभी संसद गया हूं, न तो संसद भवन गया हूं, तो मुझे नहीं मालूम है कि वहां के संसदों को क्या सच में इतना फ्री खाना मिलता है जितना यहाँ पे प्राइस डाली। ये प्राइस जो यहाँ पे डाली गई है हर एक खाने के सामने, क्या सच में इतना सस्ता खाना मिलता है? अगर कोई वहाँ गया हो जिन तक हमारी ये वीडियो पहुँच जाए तो मुझे कमेंट कर ज़रूर बताएं कि, कि वास्तविक में इसका क्या रेट है, क्या वास्तव में इतना सस्ता खाना मिलता है? क्योंकि एक बार देखने के बाद में मेरे समझ में नहीं आ रहा है कि क्या वास्तव में आज के महंगाई के परिवेश में क्या इतना सस्ता खाना मिल सकता है उन सांसदों को जिन सांसदों की pension पेमेंट डेढ़ लाख रुपए है।
तो अगर कोई वहाँ गया हो या किसी के पास में इससे संबंधित सच्चाई हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स या हमारे व्हाट्सएप नंबर पे भेज सकते हैं हमें। दोस्तों, आज के लिए ये इंपॉर्टेंट खबर था। अब यह खबर झूठी है कि सही है, ये पुष्टि आपके ऊपर मैं छोड़ता हूँ, कमेंट कर आप बताएं मुझे। तो दोस्तों, यह खबर आपको कैसा लगा? अगर खबर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल की घंटी को जरूर प्रेस कर दें। चलो दोस्तों, मिलता हूं मैं किसी नए वीडियो में और नए अपडेट में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।